महाभारत में एक प्रसंग है, जिसमें युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ के दौरान पांडवों ने फैसला किया कि कृष्ण यज्ञ समारोह के विशेष सम्मानित अतिथि होंगे। इससे शिशुपाल नाराज़ हो गया और वह श्री कृष्ण का अपमान करने लगा। कृष्ण ने उसकी सौ गलती क्षमा कर दी, किंतु उसकी एक सौवीं गलती उसे भारी पड़ी थी। ऐसे ही राणा अयूब ने भी कई गलत काम किए हैं, जिन पर उन्हें सुप्रीम कोर्ट तक से लताड़ पड़ चुकी है। लेकिन इस बार उनके पाप का घड़ा भर चुका है और परिणाम है ईडी की छापेमारी। नमस्कार, स्वागत है आपका टीएफआई पर और मैं शाश्वत सिंह। आज हम बात करेंगे राणा अयूब के घोटाले की, तो प्रारंभ करते हैं। राणा अयूब एक वामपंथी हैं जो खुद को पत्रकार बताती हैं। आपको बता दें कि लगभग 12-13 साल पहले तक राणा अयूब वामपंथी विचारधारा में एक बड़ा नाम नहीं थी, लेकिन साल 2011 में पत्रकारिता के लिए संस्कृति पुरस्कार मिलने के बाद अचानक वह सुर्खियों में आ गई और लोकप्रिय हो गई। अगले 10-11 वर्षों में उन्होंने वामपंथियों में अपना नाम बड़ा कर लिया, जिसमें पहले से ही सबा नकवी, आरफा खानम शेरवानी, राणा सफवी और निश्चित रूप से बरखा दत्त जैसे कुछ लोकप्रिय नाम थे। राणा अयूब अचानक वामपंथियों में एक बड़ा नाम बन गई और अचानक एक बड़ी उदारवादी आइकन बन गई। लगभग 12 साल पहले आपने शायद उनके बारे में नहीं सुना होगा, लेकिन आज उनके पास एक विकिपीडिया पेज है और वह वाशिंगटन पोस्ट के लिए एक स्तंभकार भी हैं। दरअसल यह मुकाम उनके पास आसानी से नहीं आया। 2010 या 2011 तक वामपंथी तंत्र और आक्रोश उद्योग केवल 2002 के गुजरात दंगों के बारे में उदार टिप्पणी कर सकते थे और कुछ नहीं, लेकिन अयूब एक कदम आगे निकल गई। यहाँ तक कि वह Gujarat files anatomy of a cover up नामक पुस्तक के साथ आई। पुस्तक और कुछ अन्य लेखों के निष्कर्षों के आधार पर अधिवक्ता शांति भूषण और प्रशांत भूषण ने याचिकाकर्ताओं की ओर से हरेन पांड्या मामले में नए सिरे से जांच के लिए आवाज उठाई थी। यह अलग बात है कि कोर्ट ने याचिका खारिज कर दी। शीर्ष अदालत ने यहां तक टिप्पणी की थी कि आजम खान के बयान और राणा अयूब की किताब सहित रिकॉर्ड के मद्देनजर योग्यता के आधार पर आगे की जांच या पुनः जांच का निर्देश देने के लिए कोई मामला नहीं बनता है। राणा अयूब की पुस्तक किसी काम की नहीं है। यह याचिका अनुमानों पर आधारित है और इसका कोई प्रमाणिक साक्ष्य नहीं है। लेकिन अयूब अथक रूप से अपना काम करती रहीं। उन्होंने यहां तक दावा किया कि उनकी एक रिपोर्ट ने गुजरात के तत्कालीन गृह मंत्री अमित शाह को एक मामले में गिरफ्तार कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। हालांकि बाद में शाह को निर्दोष पाया गया और उन्हें बरी कर दिया गया। निसंदेह वह आज केंद्रीय गृह मंत्री हैं, बावजूद इसके कि वे अपने शत्रुओं से तमाम तरह के दुष्प्रचार का सामना कर रहे हैं। राणा इस सब के दौरान ट्विटर पर काफी सक्रिय रहीं और अपनी वामपंथी छवि मीडिया में चमकाने लगी। अयूब ने वामपंथी उदारवादी खेमे में अपनी जगह बनाई और वामपंथियों में एक बड़ा स्थान सुनिश्चित कर लिया। उन्होंने अपने पत्रकारिता के काम के बारे में एक इंस्टाग्राम पोस्ट में बड़े-बड़े दावे भी किए, जिसमें राणा कहती हैं, आठ महीने तक मैं गुजरात के छोटे से कमरे में अमेरिकी फिल्म संस्थान की छात्रा मैथिली त्यागी के रूप में रहकर गुप्त रूप से रही, जहां मैंने अंडरकवर ऑपरेशन किया, जिस पर उन्होंने एक किताब लिखा था जिसका नाम है गुजरात फाइल्स। आपको बता दें कि पहले स्थापित वामपंथियों के लिए सुर्खियां बटोरना बहुत आसान था। वे पीएम नरेंद्र मोदी की निंदा कर सकते थे और अपनी लोकप्रियता बरकरार रख सकते थे।
लेकिन चीज़ें अब इतनी सरल नहीं है। गौरतलब है कि प्रवर्तन निदेशालय ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पत्रकार राणा अयूब से जुड़े एक दशमलव सात सात करोड़ रुपए कुर्क किए हैं। वित्तीय जाँच एजेंसी द्वारा मामला उत्तर प्रदेश पुलिस द्वारा दर्ज प्राथमिकी पर आधारित है। ईडी ने आरोप लगाया कि राणा अयूब ने तीन अभियान शुरू किए और online crowd funding platform Ketto के ज़रिए करोड़ रुपए जुटाए। जाँच अधिकारियों के अनुसार तीन अभियानों में अप्रैल मई 2020 के दौरान झुग्गी वासियों और किसानों के लिए धन, जून सितंबर 2020 के दौरान असम, बिहार और महाराष्ट्र के लिए राहत कार्य और मई जून 2021 के दौरान भारत में कोविड 19 प्रभावित लोगों की मदद शामिल है। राणा अयूब को कथित तौर पर तीन दान अभियानों के माध्यम से दो दशमलव छह नौ करोड़ रुपए का दान मिला, जिसमें से अस्सी दशमलव चार नौ लाख रुपए विदेशी मुद्रा में प्राप्त हुए। सूत्रों ने कहा कि विदेशी चंदा बाद में राणा अयूब द्वारा वापस कर लिया गया, क्योंकि आयकर विभाग ने जाँच शुरू की थी, क्योंकि यह विदेशी योगदान नियम अधिनियम एक्ट के तहत उल्लंघन था। हालाँकि ईडी ने आरोप लगाया कि जब उन्होंने बैंक स्टेटमेंट और क्रेडिट कार्ड खर्च का विश्लेषण किया तो राहत कार्य पर खर्च की गई राशि 28 लाख रुपए थी। सूत्रों ने कहा कि दान के रूप में प्राप्त धन का एक हिस्सा कथित तौर पर निजी खर्चों के इस्तेमाल के लिए किया गया था, जिसमें एक कथित हॉलिडे ट्रिप भी शामिल थी। सूत्रों ने कहा कि राणा अयूब ने कथित तौर पर दान के पैसे से 50 लाख रुपए की एफडी की है। इस मामले में पूछने पर राणा अयूब ने अधिकारियों को बताया कि बैंक मैनेजर ने उन्हें एफडी जमा करने की सलाह दी थी ताकि उन्हें कुछ ब्याज मिल सके, क्योंकि पैसे का इस्तेमाल अस्पताल बनाने के लिए किया जाना था। हालाँकि बैंक मैनेजर ने कथित तौर पर राणा अयूब को ऐसी कोई सलाह देने से इनकार कर दिया है। ईडी के सूत्रों ने दावा किया कि पूछताछ के दौरान राणा अयूब अब तक यह नहीं बता पाई हैं कि उन्होंने दान और कुछ खर्चों का उपयोग क्यों नहीं किया। बेईमानी सामने आने के बाद से यह साफ हो गया है कि राणा अयूब के पाप का घड़ा भर गया था, जो अब फूट चुका है।